जिस तरह से बंगाल में NRS हस्पिटल में जुनियर डॉक्टर के उपर निर्मम रूप से कुछ लोग आकर उन पर आक्रमंट किये इसका सीधा सीधा दाइत्व हमारे बंगाल के मुख मंत्री एबं स्वास्त मंत्री ममता बनर जी के उपर जाता है ममता दीदी ने बंगाल के लगबख सारे एवं मेडिकल कॉलेज को धमकी दे कर बंद करने की जिस तरह से चेश्टा की ये खूप नंदनी है एवं बंगाल के साथ साथ आज पूरे भारत में सभी जुनियर डॉक्टर एवं सीनियर डॉक्टरों का विखोप परदर्शन सारे भारत वर्ष में लगातार बढ़ा जा रहा है विखत काल हमने देखा है कि दिल्ली के एम्स में डॉक्टर ने अपने सर पर पट्टी बांध कर इस एनरेस के साथ खड़ा होने का जो कार्य किया है एवं साथी कल उडिशा के किसी एक प्रांत मर डॉक्टर ने ममतावनर जी का पुपला जला कर एक सीधा साफ संकेत दिया है कि वो बंगाल के एनरेस के छात्रों के साथ खड़ा है आने वाले समय में अकिलवर्ति विद्दार्ती परिशत इस अंदुलन को राज्य ब्यापी से लेकर राष्ट्य ब्यापी तक लेकर जाने के लिए तयार है जिस तरह से बंगाल में आज गनतंत्र की हत्ता के साथ साथ बंगाल के सौस सिवाओं को भी एक निम्नस्तर पर लाया जा रहा है बंगाल के डॉक्टरों को धंका कर उन्हें होस्चल से निकालने का परितन किया जा रहा है उनको बाहर निकालने का परेतने किया जा रहा है एक फूप नंदन नहीं है एवं ये घटना का विदार्ती परिशत कूप कठोर निंदा करती है हमारे साथ बंगाल में एक डॉक्टर स्री हमारे मानगर अध्यक्ष डॉक्टर अभिशेक हलदर जी उपस्तित है अभिशेक जी और बाकुरा मेडिकल कॉलेज से लेकर यहां पर नैशनल मेडिकल कॉलेज का होस्टेल सभी जगा पे पूरा राज्य में डॉक्टर के उपर एटक हो चल रहा है और ये पूरा जो एटक चल रहा है ये टीमसी के मदब से हो रहा है CM के जानकारी में हो रहा है उनका प्रशासन सामने खड़ा होने के बावजुद भी ये चीज चल रहा है और गुंडा गर्दी चल रहा है गुंडा आके डॉक्तर को एटक कर रहे है बुरी तरीके से एटक कर रहे है और वो लोग होस्पिटरलाइज धो रहे है तो इसके लिए जो प्रोटेस चल रहा है ये चलता रहेगा और ABVP ये आंदोलोन के साथ जुनिया डॉक्तर की आंदोलोन के साथ चलता रहेगा ये आंदोलोन हमारे तरब से भी सब डॉक्तर के साथ हम लोग है और पूरे देश में यह आंदोलन चलता रहेगा जब तक ना विचार सही विचार मिले ये जोक्तरों को तब तक यह आंदोलन चलता रहेगा भारत माता की जाए झालता रहेगा जाए